यहाँ पर पहले मैं आराम से जा रहा था, तभी मुझे वेयर हाउस के अंदर बंदों का आवाज आया, तो फिर मैंने सोचा कि आराम से ऊपर चढ़ जाता हूँ वेयर हाउस के, फिर आराम से सबको मारूंगा। लेकिन ये मेरी सबसे ज्यादा बड़ी गलती थी। यहाँ पर इतने बंदे आते हैं और मैं बहुत गंदे तरीके से यहाँ पर फंस जाता हूँ। बस देखो भाई, फुटस्टेप एक बार देखो मिनी मैप के अंदर, चारों तरफ से बंदे घूम घूम के मुझे मारने की कोशिश कर रहा है, लेकिन खुद एक्सपोज बिल्कुल भी नहीं होना चाहते, मतलब वो खुद नहीं मरना चाहते लेकिन मेरे को मारना चाहते हैं। ऐसा कैसे चलेगा छोटे? लेकिन एक बंदे को मारने से कुछ नहीं होने वाला है। ये फाइट कुछ अलग ही नेक्स्ट लेवल जाने वाली है, क्योंकि जो मैंने सोचा था वो तो होता ही नहीं यहाँ पर। मैंने सोचा था कि बड़े आराम से इन सबको मारूंगा, जैसे कि आपने देखा इस बंदे को मैंने नॉक कर दिया, तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि मैं इसको फिनिश कर दूं यहाँ पर, और मैंने उसको फिनिश कर भी दिया।
I'm recalling a teammate.
अब यहां पर होता क्या है, एक बंदा जो है गाड़ी लेकर गया है, लेकिन गया क्या है भाई, वो बंदा और बंदे लाने के लिए गया है।
Help me. Thanks.
जो आपने देखा होगा ना रियल लाइफ में, रुक तू इधर ही रुक, बंदे लेके आता हूं, वो बंदा वही करने गया है, मेरे को मारने के लिए बंदे लाने गया है वो। ये देखो इधर से अलग फायर आया और फुटस्टेप अलग आ रहा है। शायद हो सकता है कि एक बंदा नीचे कैंप कर रहा है और एक ही बंदा फुटस्टेप दे रहा है। ऐसा सोच के रिस्क लिया और नीचे जाके इस बंदे को जैसे मैंने फिनिश किया है, गंदा वाला स्प्रे मेरे ऊपर आता है और पता चलता है कि एक तरफ से नहीं दो तरफ से स्प्रे आ रहा है। मेरी यहाँ पर हेल्थ देखो गाइस, हेल्थ कितनी मेरी, और अब अगर कोई आ गया मेरे ऊपर रश कर दिया तो मेरी वाट लग जाएगी। लेकिन उससे पहले यहाँ पर मैंने हीलिंग कर ली थी और भाई लिटरली दो सेकंड का फर्क था, बंदा रिलोड करने गया तब मैंने उसको जो नॉक कर दिया, वरना भाई यहाँ पर मेरे बचने का कोई भी चांस नहीं था। और बड़े आराम से तो नहीं बोल सकता, लेकिन बड़ी दिक्कतों के बाद ये पूरी की पूरी स्क्वाड मैंने फिनिश कर दी। लेकिन गाइस इनसे वापस वापस एक बार हमारी जो फाइट होती है, मतलब इस मैच में मैंने जो है एक स्क्वाड को दो बार मारा है और अगली बार मैं जो स्क्वाड मारूंगा वो लिटरली एक स्प्रे में मारूंगा। बस देखते जाओ क्या होता है। और जितने भी लोग देख रहे हैं पहले हिट the like button, आप लाइक नहीं करते हो फॉलो का बटन दबाओ। जितने भी लोग हीलिंग करना बहुत ज्यादा जरूरी था मेरे लिए, क्योंकि भाई जो टपाटप टपाटप पड़ता है ना भाई जब आप ओपन में रहते हो, तो नॉक होने से अच्छा है कि पहले हीलिंग अपनी फुल रखो। अब मुझे पता था बंदे क्या करेंगे, बंदे इस घर पे रुकेंगे या फिर अगले घर पे रुकेंगे, इसलिए मैं इस घर के छत के ऊपर आ गया। लेकिन शायद बंदों को पता चल गया था कि मैंने भी दिमाग लगाया और इस घर के ऊपर आ गया हूं। तो भाई मेरे पहले ग्रेनेड से तो कुछ हुआ नहीं, तो मैंने सोचा कि उड़ के उनके बिल्डिंग के ऊपर ही चला जाता हूं। तभी पता चलता है कि भाई वो तो गाड़ी लेकर के निकल गए, मतलब हमारा जो ग्रेनेड था भाई वो तो वेस्ट हो गए, दोनों तीनों ग्रेनेड सारे के सारे वेस्ट हो गए। तो भाई अब इनको मारने के लिए आपका भाई आगे आ जाता है पूरा घूम के, और ये बंदे क्या करते हैं, बंदे ऊपर चले जाते हैं, मेरे टीममेट को मार देते हैं। मेरा एक टीममेट खा गया वो ऊपर जाके, और यहां पर मेरे को भी स्प्रे देते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि हम अब हम तीन लोग बचे और मेरे साथ सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदा है, मतलब वो भी अलग बिल्डिंग में। अगर दोनों में से कोई भी नॉक हुआ तो वो लोग सीधा रश करेंगे और हमको एक दूसरे को रिवाइव करने का भी टाइम नहीं मिलेगा, लेकिन उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी।
उनके एक बंदे को मैंने यहाँ पर नॉक कर दिया, लेकिन वो पूरी कोशिश करते हैं कि उसको बचा ले। भाई मेरा टीममेट अंधा आँखें बंद करके घुस रहा है वहां पर मारने के लिए उनको। ये देखो, मतलब कुछ नहीं सोचना है कि भाई ओपन से जा रहे हैं वहां पर कितने बंदे हैं क्या नहीं, कुछ नहीं सोचना, सीधा जाके उसको मारना है। लेकिन उसने वो चीज़ काफी अच्छी करी, क्योंकि बाद में पता चलता है कि उसका जो दूसरा टीममेट था वो भाग गया। और यही सोच के मैं भी यहां पर आया, लेकिन तभी हमें एक सरप्राइज मिलता है कि यहां पर कोई भागा नहीं था। उसका दूसरा टीममेट कैंप कर रहा था कि हम आए और वो हमारी पेटी बनाए। अगेन मेरा जो है यहाँ पर एक टीममेट नॉक था और एक दोनों टीममेट मेरे जो नॉक थे, तो दोनों को मैं बचा लेता हूँ बड़े आराम से। और यहाँ पर जो दो दो ड्रॉप मंगाए थे, तो इस वजह से हम यहाँ पर आए थे कि बंदे जरूर मिलेंगे। ये स्प्रे देखो, सीधे के सीधे पूरी स्क्वाड खत्म हो गई गाइस। जो पहले मिली थी वो वही स्क्वाड थी है। और भाई एक स्प्रे में आपके भाई ने पूरी की पूरी स्क्वाड उतार दी। इस चीज के लिए आप इस वीडियो को शेयर जरूर करोगे जैसे ये वीडियो खत्म होगा, मुझे पता है। और नहीं करोगे तो यार कर देना प्लीज यार, इस चीज से मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट मिल जाता है। मैं आपसे सुपर चैट नहीं मांग रहा हूँ, पैसे नहीं मांग रहा हूँ, बस आप मुझे शेयर कर दोगे ना मेरा वीडियो, मेरे लिए वही काफी है। अगर यहाँ पर मेरे पास डबल एम फोर होती तो भाई इस गाड़ी को बड़े आराम से हम ब्लास्ट कर देते, क्योंकि मेरे पास एम फोर एक ही थी, रिलोडिंग में आ गई, जब तक वो रिलोड होती तब तक तो गाड़ी चली भी गई। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमें भी यहाँ से निकलना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमारी गाड़ी फूट गई तो वाट लग जाएगी, क्योंकि हम जोन के बाहर थे। तो बस हमारी गाड़ी उठाते हैं और गाड़ी लेकर हम यहाँ पर उस गाड़ी को ढूंढने आ जाते हैं जिसको हम ब्लास्ट करने की कोशिश कर रहे थे। और दिखता है कि यहाँ पर तो बंदा नॉक पड़ा है, तो एक फ्री का किल मुझे मिल जाता है। वैसे यहाँ पर जोन तो नहीं था, इसलिए ज़्यादा दिमाग हमने नहीं लगाया, जोन के अंदर चले गए। और पता चलता है कि यहाँ पर जो है सामने घरों पे बंदे हैं, उनके साथ फाइट देखो कैसी होती है। एक को नॉक किया, फिनिश भी कर दिया, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरा किल चोरी हो जाए। अब यहाँ पर नॉक करके फिनिश करना आसान इसलिए था क्योंकि मेरे हाथ में एम फोर थी। सामने हमें फायर का आवाज़ आया, इसलिए आगे जाता हूँ। और भाई यहाँ पर मेरे टीममेट ने पेल के किल चुराया है। और बस क्या ही शॉट मारा है गाइस, लिटरली मतलब एक मिली सेकंड में हमारा शॉट कनेक्ट होकर हमने स्कोप आउट भी कर दिया था, मतलब स्कोप इन जो हमने किया था वो भी हटा दिया था। अब देखना ये गाइस कि क्या हमें चिकन डिनर मिल पाएगा या फिर नहीं, क्योंकि तेरह किल हो चुके हैं, बारह बंदे और बचे। चिकन डिनर करना मुश्किल होगा क्योंकि यहाँ पर जोन छोटा हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा तगड़े तगड़े जो बंदे थे वही यहाँ पर अब बचे हैं। तो अब फाइट होगी सिर्फ और सिर्फ तगड़े बंदों से, कोई भी बॉट अब नहीं बचा है। बंदे ने दिमाग लगाया मारने का, लेकिन मुझे पता था कि जैसे मैं ओपन भागूंगा कि मुझे मारने के लिए जरूर आएगा, तो उस चीज़ का फायदा उठाते हुए मैंने उसे टपाटप दे दिया। शॉट कनेक्ट करने की मैं कोशिश करता हूँ, पहला वाला नहीं होता लेकिन दूसरा वाला बड़े ही आराम से शॉट कनेक्ट हो जाता है।
नज़दीक आता उसके टीममेट को मार देता और इस बंदे का जो नाम है किल फीड में आपने बहुत बार देखा होगा। तो भाई वो घास में लेटा था, मुझे लगा काफ़ी प्रो बंदा होगा, लेकिन पता नहीं क्या दिमाग लगाना चाहता था ये, शायद चिकन डिनर के लिए खेल रहा होगा। ठीक है, हमने उसे मार दिया, लेकिन अब पता चलेगा चिकन डिनर किसको मिलता है। ये दोनों बड़ा मेरे को कंफ्यूज कर रहे थे अलग अलग एंगल से पिक कर रहे थे, ताकि दोनों मेरे को कंफ्यूज कर पाए, मेरा ओम का जो शॉट है वो मिस हो जाए, फिर उन दोनों में से कोई ना कोई बंदा मेरे को मारेगा। भाई मजाक थोड़ी चल रहा है यार। लेकिन उन्होंने मेरे टीममेट को नॉक कर दिया, तो भाई मुझे यहाँ पर गुस्सा आया कि सालो तुम्हारी ऐसी की तैसी, रुक जाओ। मैंने यहाँ पर मौली पे मौली करना स्टार्ट कर दिया और भाई वो चीज़ काम कर गए। मेरे एक मौली से एक बंदा नॉक हो गया और दूसरे बंदे को मैंने एम फोर से मार दिया काफ़ी आसानी से, और अगेन मेरे टीममेट को बचा लेता हूँ। भाई इस बंदे ने इतने किल चुराए ना, इसको उठा के पटक के नॉक करना। अरे नहीं भाई ये क्या हो गया भाई, चिकन डिनर चाहिए था यार। अरे भाई स्कैम हो गया गाइस हमारे साथ। मुझे लगा कि मैं तो चिकन डिनर करूंगा, लेकिन यहाँ पर दाने दाने पे लिखा था खाने वाले का नाम।